हेलो स्टूडेंट्स, मैं वैभव अपने channel Nib-N-Nob पे आपका स्वागत करता हूं। ये channel टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के मैथ्स सब्जेक्ट के लिए डेडिकेटेड है। अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए, क्योंकि मेरा motto ही है QualityEducationSabkaAdhikar। और अगर आप पूरा syllabus cover करना चाहते हैं तो आप मेरे channel को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाके चैप्टर वाइज, क्लास वाइज सारे वीडियोस की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और अब तो आप Nib-N-Nob को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करें।
स्टूडेंट्स, ApplicationsOfDerivatives एक ऐसा चैप्टर है जो इलकीली बीच में छूट गया था, और मैंने ये इतना बड़ा गैप बीच में क्यों डाला मैं ये बताना चाहता हूं तुमको। मेरी ड्यूटी एक्चुअली स्टेट बॉर्डर पर लग गई थी, जहां पर कि मैं पुलिस के साथ कोविड स्क्रीनिंग में मेरी सरकारी ड्यूटी लगाई गई थी। और वो ड्यूटी कुछ इस तरह थी कि सुबह छः से दो बजे तक, फिर अगले दिन दोपहर को दो से दस बजे तक, फिर अगले दिन रात को दस से सुबह छः बजे तक एंड सो ऑन, इस तरह से लग रही थी। पंद्रह दिन की ड्यूटी थी मेरी। और क्योंकि ये इस तरह शिफ्ट में लग रही थी, एक कोविड वॉरियर्स के साथ लगी थी मेरी ड्यूटी। अब मुझे खुशी होती है कि मैंने भी थोड़ा थोड़ी सी अपनी ड्यूटी निभाई है इस पेंडेमिक ईरा में। तो ये क्योंकि इस तरह से लग रही थी ड्यूटी, तो मेरा जो नींद का एक सर्कल होता है बॉडी का, बॉडी क्लॉक होती है, सही टाइम पे नींद आती है और सही टाइम पे हम जागते हैं, वो डिस्टर्ब होने लगा था। और उस वजह से एक तो ये पंद्रह दिन की ड्यूटी का गैप, और फिर मुझे उससे उबरने में, थोड़ा फिट होने में और ये वीडियो बनाने में इतना टाइम लग गया। और क्योंकि मैं चाहता था कि तुम्हारा टाइम वेस्ट ना हो, मैं ApplicationsOfDerivatives के वीडियो नहीं बना पा रहा था, तो मेरे पास जो इंटेग्रल के वीडियो पहले से बने पड़े थे, इंटेग्रल्स के वीडियो मेरे पास पहले ही पूरा चैप्टर बना पड़ा था, क्योंकि वो स्वयं प्रभा channel पे रिले करने के लिए मुझसे मांगे गए थे और वो स्वयं प्रभा channel पे रिले भी होगा जब इंटेग्रल स्टार्ट होगा चैप्टर वहां पे टीवी पे आएगा। तो वो सारे वीडियोस मेरे पास थे, तो मैंने तुम्हारा टाइम बचाने के लिए वो कुछ एक पाँच, चार पांच वीडियोस अपलोड करने शुरू किए, जो कि मैं अब भी करता रहूंगा। ये चैप्टर भी हम कंप्लीट करेंगे, साथ ही साथ जो स्टूडेंट्स मेरे इंटेग्रल्स शुरू कर चुके हैं मैं उनका भी नुकसान नहीं होने दूंगा, और मैं इंटेग्रल्स के भी अपलोड करूंगा साथ के साथ अपने वीडियोस।
और ApplicationsOfDerivatives जो स्टूडेंट्स मेरा फॉलो कर रहे थे और बीच में ही ब्रेक लग गई, उनके लिए मैं सॉरी माँगता हूँ, क्योंकि ये ड्यूटी की वजह से मेरे को कंसंट्रेट करने का टाइम ही नहीं मिला। तो ज़्यादा टाइम ना लेता हुआ मैं एक्सरसाइज 6.5 पे चलता हूँ। हम सब याद करें तो हमें याद आ जाएगा कि हमने 6.5 के क्वेश्चन नंबर 20 को डिस्कस किया था लास्ट, और अब हम क्वेश्चन नंबर 21 को करेंगे। और मैं ये, अ, तुम्हें फिर से याद करा देना चाहता हूं कि क्वेश्चन नंबर 17 से क्वेश्चन नंबर 24 या 25 तक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 6.5 के, जो कि कितने मार्क्स के आने हैं? बिल्कुल ठीक, 6 मार्क्स के आने हैं। तो क्वेश्चन नंबर 20 तक हमने कर लिया था। अब मैं ऐसा करता हूं, क्वेश्चन नंबर 21 लिखता हूं और हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 को। तो ये है स्टूडेंट्स हमारा question, of all the closed cylindrical cans of a given volume of 100 centimeter cube, find the dimensions of the can which has the minimum surface area. अब तुम्हें याद होगा कैन, कोका कोला के कैन होते हैं, पेप्सी के कैन होते हैं, उनमें हमें यह पता होता है कि वो कैन में कितना कोल्ड ड्रिंक है, यानी कि उसका वॉल्यूम फिक्स होता है, लेकिन उनकी डायमेंशंस अलग-अलग हो सकती हैं और वो डायमेंशन उस तरह से सेट की जाती हैं ताकि सरफेस एरिया मिनिमम हो। मिनिमम सरफेस एरिया क्यों चाहते हैं हम? क्योंकि कंपनी को जो मटेरियल, अ, खरीदना पड़ेगा कैन बनाने के लिए, उसमें सरफेस एरिया यूज हो रहा है और उसका वॉल्यूम हम फिक्स करके रख रहे हैं। तो अगर वॉल्यूम फिक्स है, यानी कि ये गिवन है, वॉल्यूम गिवन है, गिवन वॉल्यूम के साथ भी क्वेश्चन हो सकता था, ये तो 100 सेंटीमीटर क्यूब तुम्हें बता दिया गया, वरना वॉल्यूम को वी मानकर हम गिवन वॉल्यूम से भी ये क्वेश्चन कर सकते थे। हमने सरफेस एरिया को मिनिमम करना है, यानी सरफेस एरिया का फॉर्मूला बनाना है, फंक्शन बनाना है सिंगल वेरिएबल में और उसका डेरिवेटिव करना है, और फिर ये देखना है कि डायमेंशंस क्या बनती हैं उस कैन की। डायमेंशंस मींस रेडियस और हाइट। जो हमारा कैन है, सिलेंड्रिकल कैन हमें कह रखा है, यानी सिलेंडर। तो हम ऐसा करते हैं, एक डायग्राम बना लेते हैं। आई थिंक तुम मुझसे ज्यादा अच्छी डायग्राम बना सकते हो, मेरी ड्राइंग तो कोई खास है नहीं। तो इसका रेडियस एक्स मान लेते हैं हम और इसकी हाइट वाई। तुम अपने पास से अगर तुम्हें आर और एच पसंद हो तो तुम आर और एच भी मान सकते हो। तो हमारा ये कैन है, इसका जो वॉल्यूम है वो फिक्स है। तो हम ऐसा करते हैं, हम स्टार्ट करते हैं इसका सोल्यूशन। हम सबसे पहले कहेंगे let x and y be the Radius and height of the can. अब वॉल्यूम कितना दिया हुआ है? Volume of can is equal to 100 centimetre cube, ये तो दिया हुआ है, लेकिन वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है कैन का, यानी कि एक सिलेंडर का वॉल्यूम का फॉर्मूला मैं यहाँ अलग से लिख रहा हूँ, पाई आर स्क्वायर एच ये होता है, लेकिन आर की जगह एक्स है और एच की जगह वाई, तो which implies pi x square y is equal to 100, equation number 1। ये तो गिवन है, अब तक तुम इतना तो समझ ही गए होगे। और अब हम सरफेस एरिया का फॉर्मूला बनाने चले जा रहे हैं, एक फंक्शन बनाएँगे सरफेस एरिया का, मिनिमम के लिए उसको फाइंड करेंगे। तो now surface area of can comma, अब सरफेस एरिया है तो हमको अच्छा लगता है ए से डिनोट करना, उसको तुम एस से भी डिनोट कर सकते हो, तुम्हारी अपनी मर्जी है, तुम एम से डी से किसी से भी डिनोट कर सकते हो। तो मेरे को एरिया ए से पसंद है तो मैंने ए से कर दिया। अब इस कैन का, क्योंकि हमें क्वेश्चन में क्लोज्ड सिलेंड्रिकल कैन कहा है, तो हम इसका कंप्लीट सरफेस एरिया लेंगे। तो कंप्लीट सरफेस एरिया कितना आएगा, two pi x square plus two pi x Y. तुम्हें अगर याद हो कि एक सिलेंडर का टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, two pi r square plus two pi x Y, ये होता है एरिया, सरफेस एरिया टोटल एक सिलेंडर का। तो आर और, सॉरी यहाँ पे आर स्क्वायर है, यहाँ पे आर एच होना चाहिए था, टू पाई आर एच, तो आर और एच की जगह यहाँ पर एक्स और वाई है। तो इक्वेशन ये जो बनी है, ये दो हमारे, ये फंक्शन जो एरिया का बना है वो दो वेरिएबल में है, एक्स और वाई, और हम डेरिवेटिव किसके विद रिस्पेक्ट टू करें, एक्स के के वाई के, अभी हमें नहीं पता। तो इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम इक्वेशन नंबर 1 से वाई की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे, क्योंकि एक्स स्क्वायर की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो यहाँ तो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ कैसे करेंगे, अंडर रूट आ सकता है, तो उससे बचने के लिए हम वाई की वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट करते हैं और पुट कर देते हैं। तो मैं अगर रफ में ये करूँ तो y की वैल्यू अगर तुम देखोगे तो क्या आएगा, 100 अपॉन पाई एक्स स्क्वायर। ठीक है स्टूडेंट, देखो पाई एक्स स्क्वायर इसके नीचे आ जाएगा, y की वैल्यू आ गई। तो अब मैं यहाँ पर वैल्यू पुट करने वाला हूँ, which implies a is equal to two pi x square plus two pi x into hundred upon pi x square. ये कहाँ से मैंने पुट की, फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1। ये मैंने रीजन दे दिया।
अब पाई से पाई कैंसिल हो गया, x से एक पावर कैंसिल हो गई, तो हमारा जो एरिया का फंक्शन था जिसको हमने मिनिमम करना है वो हमें सिंप्लीफाई होता हुआ दिखाई दे रहा है, प्लस 200 अपॉन एक्स। तो ये अब सिंगल वेरिएबल में बन गया है, और क्योंकि अब ये सिंगल वेरिएबल में बन गया है तो अब तुम सब जानते हो कि हमने क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है। तो मैंने लिखा differentiate with respect to x, तो d A by d x is equal to four pi x, ये एक्स, ये टू इधर आ गया, और माइनस का 200 अपॉन एक्स स्क्वायर। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि derivative of one by x कितना होता है, minus one upon x square. तो वन अपॉन एक्स का derivative minus one upon x square हो गया। तो ये बन गई इक्वेशन नंबर टू। और हम सब जानते हैं अब एक बार फिर डेरिवेटिव करना है हमने इसको, तो again differentiate with respect to x, तो d two A by d x square is equal to four pi, ये माइनस का हो जाएगा प्लस, क्योंकि पावर माइनस टू है, पावर माइनस टू ऊपर मल्टीप्लाई होगी तो फोर हंड्रेड हो जाएगा अपॉन एक्स क्यूब। देखो ये क्या है, minus x square, two hundred तो चलो है ही साथ में मल्टीप्लाइड, माइनस एक्स की पावर माइनस टू, जब इसका डेरिवेटिव करोगे तो कितना आएगा, ये माइनस टू आगे माइनस में प्लस हो जाएगा, प्लस टू, और x की पावर माइनस थ्री हो जाएगी, एक पावर और माइन कम हो जाएगी। तो जो माइनस की पावर थ्री है, पावर है माइनस थ्री, वो मैंने नीचे करके x की पावर थ्री लिख दी, और ये टू जो है ये टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई होगा तो फोर हंड्रेड हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने डेरिवेटिव कर दिया, ये बन गई इक्वेशन नंबर थ्री। तो देखो अब हमने अपना जो फॉर्मूला है, जो फंक्शन है रिक्वायर्ड फंक्शन, वो सिंगल वेरिएबल में बनाया, दो बार डेरिवेटिव किया, और दो बार डेरिवेटिव करने के बाद हम क्या लिखते हैं, तुम सबको याद होगा, फॉर क्रिटिकल पॉइंट्स। हाँ, तो अब क्योंकि मेरे पास ये पेज देखो खत्म हो रहा है, मैं पेज पलटता हूं और फिर लिखता हूं। तो हम क्या लिखते होते हैं, मैं वही लिख रहा हूं, for critical points Put single derivative d a by d x is equal to zero. तो तुम इक्वेशन नंबर टू में देखोगे तो वहाँ से हम पुट करेंगे four pi x minus two hundred upon x square is equal to zero from equation number two. Reason दे दिया मैंने साथ में। अब यहाँ से x की वैल्यू निकालनी, क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने, तो मैं 200 अपॉन एक्स स्क्वायर को उस तरफ ले जाता हूँ। Four pi x is equal to two hundred upon x square which implies x square इस तरफ आ गया, एक्स क्यूब बन गया, is equal to two hundred upon four pi. अब ये फोर कैंसिल हुआ यहाँ से फिफ्टी, तो हमारे पास आ गया x cube is equal to fifty upon pi. तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आ गई, fifty upon pi whole power one by three, यानी क्यूब रूट। तो x की कुछ वैल्यू हमारे पास आ गई। तो ये है हमारा क्रिटिकल पॉइंट, और इस क्रिटिकल पॉइंट को कहाँ पुट करना है हमने, हमने इसको इक्वेशन नंबर थ्री यानी डबल डेरिवेटिव में पुट करना है। तो मैं लिखूँगा put this in equation number three. तो d two a by d x square at x is equal to fifty upon pi की power one by three is equal to four pi plus four hundred upon क्या था, एक्स क्यूब था। तो स्टूडेंट्स एक्स क्यूब की वैल्यू हमारे पास है फिफ्टी अपॉन पाई। अब इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, हमें सिर्फ इतना देखना है कि ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। ऑब्वियसली एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, तो इस चीज को मैंने यहाँ पर डबल डेरिवेटिव टेस्ट लगाकर शो जरूर करना है। इसी चीज के नंबर हमें मिला करते हैं। तो d two a by d x square at x is equal to fifty upon pi cube root is positive, is greater than zero. ये चीज बहुत ज्यादा अहमियत की है, इस इक्वे-, इस इनइक्वालिटी की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। हम ये पहले भी डिस्कस कर चुके हैं पिछली क्लासेस में। तो ये पॉजिटिव आ गया, इसका मतलब क्या हो गया, देयरफॉर ये जो क्रिटिकल पॉइंट आया है ये कैसा है, x is equal to fifty upon pi whole power one by three is point of minima. हम सब जानते हैं कि पॉजिटिव वैल्यू मिनिमा की होती है और नेगेटिव वैल्यू मैक्सिमा की होती है। तो जब यहाँ तक हम क्वेश्चन कर चुके हैं तो मेरा ये सजेशन है सबको कि एक बार फिर क्वेश्चन पढ़ना चाहिए कि क्वेश्चन में चाहिए क्या। तो मैं फिर एक बार क्वेश्चन तुम्हारे सामने रखता हूँ।
तो क्वेश्चन में क्या कहा हुआ है? Find the dimensions of the can, dimensions of the can, ठीक है, यानी कि हमें x और y की वैल्यू पता करनी है, जो कि हमें कहां से मिलेगी? इक्वेशन नंबर वन से। तो डायमेंशंस ऑफ द कैन हमें पता करनी है, क्योंकि हमें यह तो पता लग गया कि x को अगर 50 upon pi one by three power ये रखेंगे, ये वैल्यू रखेंगे तो उसका जो सरफेस एरिया है वो मिनिमम होगा। ये बात तो सॉल्व हो गई, लेकिन अब y की वैल्यू भी चाहिए, x की वैल्यू हमारे पास है। तो इक्वेशन नंबर वन में इसे पुट करने के लिए x की स्क्वायर चाहिए हमें। तो now x square is equal to 50 upon pi whole power two by three, ये है, दोनों तरफ का स्क्वायर कर दिया। Put this in equation number one. तो इक्वेशन वन में पुट करते हैं, pi into 50 upon pi whole power two by three into y is equal to hundred. Pi x square y is equal to hundred था, इक्वेशन नंबर वन थी। अब इसको हमने सॉल्व करना है, तो y की वैल्यू हमें यहां निकालनी पड़ेगी। यहां से y की वैल्यू कैसे आएगी देखो, y is equal to hundred upon pi, hundred के नीचे मैं y ले आया और इसको यहां से रेसिप्रोकल करना पड़ेगा। पाई की value two by three upon fifty की वैल्यू की power two by three, sorry pi की पावर टू बाई थ्री। तो इस हंड्रेड को मैं लिख देता हूं two into fifty upon fifty की power two by three into pi की power two by three upon pi की पावर वन, यहां फिफ्टी की पावर वन। इसी तरह सॉल्व हो पाएगा ये। तो टू इंटू फिफ्टी की पावर वन बाई थ्री रह गई, क्योंकि वन में से टू बाई थ्री माइनस हुआ और यहां टू बाई थ्री में से वन माइनस होगा, तो पाई की पावर कितनी आ जाएगी, माइनस वन बाई थ्री। तो इसको मैं थोड़ा ठीक करके लिखूंगा तो आ जाएगा two into fifty upon pi whole power one by three. तो यहां पर क्या आ रहा है देखो, यही तो एक्स था, यानी कि हाइट जो है वो डायामीटर के बराबर आ गई। तो स्टूडेंट्स ये लगातार दूसरा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी भी ऐसा ही था कि y is equal to two x आ रहा था, यहां पे भी ऐसा ही है, लेकिन दोनों में क्या चीज है कि फिक्स सरफेस में मैक्सिमम वॉल्यूम या फिर फिक्स वॉल्यूम मिनिमम सरफेस में। इस बात पे ध्यान देना स्टूडेंट्स, ये दोनों सिमिलर बातें हैं। फिर मैं एक बार फिर दोहरा देता हूं बात को कि फिक्स सरफेस में मैक्सिमम वॉल्यूम या फिर फिक्स वॉल्यूम के लिए मिनिमम सरफेस, ये दोनों ही कमर्शियली यूज किए जाने वाले फॉर्मूले हैं। और अगर तुम तुम्हारे घर के ऊपर पड़ी सिंटेक्स की टंकी, ज्यादातर सिंटेक्स की ब्लैक टैंक तुमने देखा होगा, पानी जिसमें पड़ा हुआ होता है वाटर टैंक, उसका अगर तुम डायामीटर चेक करोगे और हाइट देखोगे तो तकरीबन बराबर ही मिलेगा। ये चीज सिर्फ कैलकुलेशन के लिए नहीं सिखाई जा रही, ये एक्चुअली यूज होती है हमारी इंडस्ट्री में, जहां भी सिलेंड्रिकल शेप्स बनाई जाती हैं इकोनॉमिकली मैक्सिमम वॉल्यूम के लिए। तो यहां भी वही चीज है। वाटर टैंक को अगर चेक करोगे तो उसका डायामीटर और हाइट तकरीबन बराबर ही निकलेगी, क्योंकि उन्होंने मटेरियल कम से कम यूज करना है, लेकिन यानी सरफेस एरिया कम से कम, लेकिन जो वॉल्यूम है इसका वो फिक्स रखना है कि थाउजेंड लीटर की टैंकी बनानी है या टू थाउजेंड की या फाइव थाउजेंड की। तो यहां पर हमारे पास वाई भी आ गया, तो यानी डायमेंशंस ऑफ सिलेंड्रिकल कैन हमारे पास आ गया। तो हम इसको लिख देते हैं कि therefore radius of can is equal to 50 upon pi 1 upon 3 power centimetres, क्योंकि सेंटीमीटर क्यूब था volume, and height of can is equal to twice of 50 upon pi whole power 1 by 3 centimetres. अगर इतना रेडियस और हाइट रखी जाएगी तो कैन का सरफेस एरिया मिनिमम हो जाएगा, लेकिन उसमें वॉल्यूम 100 सेंटीमीटर क्यूब का ही रहेगा। तो स्टूडेंट्स, ये था क्वेश्चन नंबर 21, और मुझे लगता है कि आज ये क्वेश्चन काफी टफ हो सकता है तुम्हारे लिए। मैं आज इतना ही करूंगा, बाकी क्वेश्चंस मैं अगले वीडियो में करवाऊंगा, क्योंकि वो एक अलग टाइप का क्वेश्चन है, वायर का क्वेश्चन है, वो भी उतना ही इंपॉर्टेंट है 6 मार्क्स का, तो इसलिए आज मैं इतना ही करवाऊंगा। और मेरी जो एक रिक्वेस्ट रहती है वो अभी भी है कि मेरे वीडियो को तुम रेट जरूर करना 1 टू 5 स्केल पर, जैसा भी तुम्हें लगे, 1 सबसे बेकार और 5 सबसे अच्छा। 1 2 3 4 या 5 में से कोई भी एक रेटिंग जरूर देना कमेंट्स में जाके। और tuition से बचने के लिए मेरे channel ki playlist चेक करो और मेरे channel ki playlist से अपने क्लास के सारे चैप्टर्स को फॉलो करो। और उसके लिए सिर्फ इतना ही करना पड़ेगा कि सब्सक्राइब का वो बटन दबा दो, सब्सक्राइब कर लोगे तो मेरे channel ki playlist देख पाओगे। तो स्टूडेंट्स बेस्ट ऑफ लक, हम मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you for watching.